हे वाई टी बी की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों, manali हनीमून कपल्स के लिए किसी भी heaven से कम नहीं है। इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं। आज के इस वीडियो में हम उन रीजंस की डिटेल में बात करेंगे, आपको एक एक करके वो रीजन को लिस्ट में बताएंगे और उसके बाद आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको अपने हनीमून को सेलिब्रेट करने के लिए manali जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि आप सवाल हमेशा मेरे अलग अलग वीडियोस पर कमेंट करके पूछते रहते हैं कि केरला, गोवा, manali, शिमला कंपेयर करके आप पूछते हैं कि कहां पर हमें जाना चाहिए। तो ये वीडियो में मैंने सोचा कि आपको manali के बारे में वो सारी जानकारी आपको दे दूं, जिसके बाद आप इन चीजों को डिसाइड कर सकते हैं कि manali आपको जाना है कि नहीं जाना चाहिए। आइए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कनेक्टिविटी के बारे में। तो manali की अगर कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो manali कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। दिल्ली से, चंडीगढ़ से, उसके बाद आप कालका की बात करें तो कनेक्टिविटी के मामले में manali सुपर डेस्टिनेशन है। दिल्ली से आप फ्लाइट से जा सकते हैं, अपनी कार करके जा सकते हैं, कैब करके जा सकते हैं, वॉल्वो बस से जा सकते हैं, रोडवेज बस से जा सकते हैं। तो दिल्ली से बहुत सारे ऑप्शन हैं। चंडीगढ़ की बात करें तो वॉल्वो से जा सकते हैं, कैब करके जा सकते हैं, अपनी प्राइवेट कार से जा सकते हैं। कालका की बात करूं तो दिल्ली से आप कालका चले जाइए बाय ट्रेन से, वहां से आप कैब कर लीजिए, बस कर लीजिए, टैक्सी कर लीजिए या अपनी प्राइवेट कार से जा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी कनेक्टिविटी है। उसके बाद फ्लाइट की बात करें तो दिल्ली से भुंतर की फ्लाइट चलती है। भुंतर से पैंसठ किलोमीटर दूर है आपका manali, वहां से आप कैब करके या बस करके manali पहुंच सकते हैं। तो हनीमून कपल्स के लिए अगर आप कनेक्टिविटी की बात करें तो परफेक्ट कनेक्टिविटी है manali की। अब बात कर लेते हैं प्लेस वाइज। दोस्तों, अगर आप प्लेस वाइज की बात करें तो manali जो है वो अपने आप में सुपर डेस्टिनेशन है। एक से एक सुंदर स्थान है, चाहे वो आपका रोहतांग पास हो गया, सोलांग वैली हो गया, कुल्लू मणिकरण हो गया और लोकल साइट सीन हो गया, वहां के बहुत सुंदर प्लेसेस हैं। अगर आप सोलांग वैली की बात करें तो खास करके सर्दियों के अंदर जो स्नोफॉल का व्यू होता है सोलांग वैली का, वो मैं बयान नहीं कर सकता, इतना सुंदर व्यू है। आप वीडियो में चलता हुआ देख भी रहे होंगे, इस टाइम आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। ये मेरा सोलांग वैली का अपना वीडियो है जब मैं गया था। तो सोलांग वैली में बहुत सारा जो है एडवेंचर एक्टिविटी के साथ साथ आपको व्यू देखने को मिलते हैं जो आपको जाने पर फील होने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों रोहतांग पास की। रोहतांग पास खास करके मई के मिड में या जून के स्टार्टिंग में खुलता है और सितंबर अक्टूबर तक ओपन रहता है। रोहतांग पास जब आप जाएंगे तो वहां पर पहले से ही जमी हुई बर्फ आपको मिलेगी, लाइव बर्फ आपको नहीं मिलेगी क्योंकि गर्मियों के दिन होते हैं। उसके बाद जब आप वहां पे जाएंगे तो वहां पर भी कुछ स्पोर्ट्स एक्टिविटी करने को मिल जाएंगी आपको, लेकिन वो जो आपकी जगह है वो लगभग पच्चीस किलोमीटर दूर है manali के मॉल रोड से। रास्ते में बहुत अच्छे व्यू आते हैं और वहां पे काफी ज्यादा गर्मियों के दिनों में टेम्परेचर भी डिप हो जाता है। तो घूमने फिरने के मामले में परफेक्ट डेस्टिनेशन है। इसके बाद चल लेते हैं हम कुल्लू मणिकरण। कुल्लू मणिकरण जब आप जाते हैं साइट सीन के लिए तो रास्ते में आपको कुछ और प्लेसेस को भी घुमा दिया जाता है, जैसे कुल्लू सॉल्ट फैक्ट्री आपको घुमा दी जाती है, वैष्णो देवी टेम्पल आपको घुमाया जाता है। इसके साथ साथ आप रास्ते में पैराग्लाइडिंग ऑन डिमांड खुद की कॉस्ट पे कर सकते हैं, राफ्टिंग आप कर सकते हैं। इसके अलावा जब आप कुल्लू मणिकरण के रूट पे जाएंगे, मणिकरण के पास आपको कसोल में पार्वती रिवर बहती हुई मिलेगी, इतनी सुंदर रिवर है। रास्ते में आप टैक्सी को रोक करके थोड़ी देर के लिए वहां पे पंद्रह बीस मिनट अपना फोटो क्लिक करवा सकते हैं, जो बहुत ही सुंदर और आपको अमेजिंग फोटोग्राफ्स देखने को मिलेंगी। उसके बाद आप मणिकरण पहुंचेंगे, वर्ल्ड का सबसे बेस्ट हॉट स्प्रिंग जो वहां पर वाटर है वो देखने को मिलेगा। मणिकरण में बाबा जी के दर्शन करिए, लंगर प्रसाद लीजिए और वापस अपने होटल में आकर के स्टे करिए। तो एक से एक परफेक्ट डेस्टिनेशन है जहां पर आप जा सकते हैं। नागर कासल भी है जहां पर आप जाकर के एंजॉय कर सकते हैं एज अ हनीमून कपल। अब बात कर लेते हैं आप होटल फैसिलिटी वाइज की। तो दोस्तों हनीमून कपल्स के लिए सेफ्टी, सिक्योरिटी और प्राइवेट स्पेस की सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है जो manali के मोस्टली सारे होटल्स पूरा करते हैं। और अगर आप ऐसे ही होटल को बुक कराना चाहते हैं या manali के पैकेज को बुक कराना चाहते हैं या पूरे हिमाचल के साउथ इंडिया के पैकेज को बुक कराना चाहते हैं, तो सबसे जो ट्रस्टेड ट्रैवल कंपनी जिसे मैं जानता हूं, जिसके थ्रू मैं बुक कराता हूं, उसका नंबर मैंने वीडियो के टाइटल में दिया हुआ है। कॉल करिए, जाकर के बुक करा लीजिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उस ट्रैवल कंपनी का नाम आप पाएंगे। और दोस्तों अब जो मैं बात करने जा रहा हूं आपसे होटल फैसिलिटी के बारे में, तो होटल फैसिलिटी में आपको मैं बात करूंगा हनीमून इंक्लूजन की। तो हनीमून इंक्लूजन होटल में बहुत अच्छे प्रोवाइड किए जाते हैं manali के, पहले से ही रेडी होते हैं, जो आपको हर डेस्टिनेशन पर नहीं मिलते हैं। फ्लावर बेड डेकोरेशन के साथ welcome non alcoholic drink on arrival, candle light dinner, disco अगर वहां पर अवेलेबल है, indoor activity, fruit wine, honeymoon cake, ऐसे बहुत सारी फैसिलिटी हैं जो हनीमून इंक्लूजन में आपको प्रोवाइड की जाती हैं होटल्स के अंदर। तो होटल की फैसिलिटी वाइज बात करें तो परफेक्ट है manali डेस्टिनेशन। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कैब फैसिलिटी की। दोस्तों एक्चुअली में क्या होता है, जब आप manali जाते हैं तो आपको कैब में फर्स्ट डे भी घूमना पड़ता है, जो लोकल साइट सीन होता है आपका हाफ डे का। सेकेंड डे आपको रोहतांग पास या सोलांग वैली जाना पड़ता है फुल डे के लिए, कुल्लू मणिकरण उसके थर्ड डे जाना पड़ता है। तो आप देखें तो आपको तीनों दिन जो है कैब जो है वो ले जाती है घुमाने फिराने के लिए। तो कैब फैसिलिटी के बारे में बात करें तो कैब के ड्राइवर manali के सारे जो हैं वो वेल ट्रेंड होते हैं, नाइस बिहेवियर होता है, आपको गाइड भी करते रहते हैं डेस्टिनेशन के बारे में, और आप उनके थ्रू जो है वो अच्छा गाइड होकर के अपने प्लेसेस को एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें बस एक ही चीज का आप ध्यान रखिएगा, जब भी कोई कोई कैब का ड्राइवर आपको लेकर के जाता है रोहतांग पास या सोलांग वैली, तो रास्ते में आपको इंसिस्ट करेगा कि आप स्नो के लिए कपड़े ले लीजिए, एक्चुअली में वहां पर उनका कमीशन होता है, तो उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। आप क्या करिए, आपके लिए सबसे बेटर ये होगा कि जब आप रोहतांग पास या सोलांग वैली जाएं तो वहीं पर जाकर के आप कपड़े लीजिए। सौ, डेढ़ सौ, पचास रुपए में आपको शूज मिल जाएंगे, सौ रुपए में कपड़े मिल जाएंगे अगर चाहिए तो। और वही कपड़े जो आपको कैब के ड्राइवर कराते हैं वो उनका खुद का कमीशन होता है, तो पांच सौ सात सौ रुपए आपको वो चार्ज करते हैं, जो आपको महंगा बहुत ज्यादा पड़ सकता है। तो इस चीज को आप अवॉइड करिएगा जब भी कैब ड्राइवर आपको स्नो के कपड़े लेने के लिए इंसिस्ट करे तो। अब चलते हैं दोस्तों, इसके बाद जो बात कर रहा था, कैब के ड्राइवर आपको सबसे पहले लोकल साइट सीन कराते हैं, वो मैंने आपको बता ही दिया। आगे वीडियो में पूरी तरह से बताने में आपको जा रहा हूं कि आपको लोकल साइट सीन में क्या क्या कराएंगे, वो मैं बताता हूं आपको। क्लब हाउस ले जाएंगे, वन विहार ले जाएंगे, Vashisht temple, Hadimba temple, Hong Kong market, उसके बाद आप जा सकते हैं मनु टेम्पल। तो ऐसी बहुत सारी जगह हैं जो लोकल साइट सीन में आपको ले जाती हैं। नेक्स्ट डे आप सोलांग वैली या रोहतांग पास जाएंगे और उसके नेक्स्ट डे आप कुल्लू मणिकरण जाएंगे। तो कैब की फैसिलिटी इस तरह की होती है जो मैंने आपको बताई। अब आगे चलते हैं स्पोर्ट्स एक्टिविटी के बारे में अगर हम बात करें तो स्पोर्ट्स एक्टिविटी का हब है manali के अंदर। लगभग बीस एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटी करवाई जाती हैं, जो YTBHARAT में मैंने स्पेशल वीडियो बनाया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक आप पा सकते हैं, वहां पे जाकर क्लिक करिए। ट्वेंटी जो बीस एक्टिविटी है एडवेंचर सबसे फेमस manali की, उसकी पूरी डिटेल आप पा सकते हैं। लेकिन मैं कुछ एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटी आपको बता दे रहा हूं जो आपकी वन विहार में कराई जाती है लोकल साइट सीइंग के टाइम पर। वो आपकी रिवर क्रॉसिंग होती है वन विहार के अंदर, वो आप कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप सोलांग वैली की बात करें तो वहां पर टायर स्लीपिंग होती है, आपका रोपवे राइड है, पैराग्लाइडिंग होती है, आपकी स्कीइंग होती है, याक की भी आप सवारी कर सकते हैं, स्नो स्कूटर आप कर सकते हैं। तो यही आप कर सकते हैं सोलांग वैली में और यही आप कर सकते हैं रोहतांग पास पर। तो इन दोनों एक्टिविटी के आप कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप जैसे मणिकरण जाते हैं, कुल्लू मणिकरण, तो रास्ते में आप पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं और रिवर राफ्टिंग कर सकते हैं। तो ये स्पोर्ट्स एक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों ओवरऑल जो मैंने आपको शॉर्ट में सब चीजें बताई, इनको समझने के बाद आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि आपका जो आपने सोचा था जो डेस्टिनेशन हनीमून के लिए, क्या वो सारी रिकमेंडेशन ये आप पता लग गई हैं, क्या आप इंटरेस्टेड हैं manali जाने के लिए, ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने सारे पॉइंट आपके सामने रखे, उम्मीद करता हूं सब कुछ क्लियर हो गया होगा। और manali का या हिमाचल के किसी भी डेस्टिनेशन का, उत्तराखंड का, साउथ का, इंडिया के किसी भी डेस्टिनेशन का पैकेज अगर आप बुक कराना चाहते हैं तो ट्रैवल कंपनी जो मैं वीडियो के टाइटल में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां से आप अगर बुक कराना चाहते हैं तो बुक करा सकते हैं। ट्राई एंड टेस्टेड है मेरे थ्रू। मिलते हैं दोस्तों YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंफॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, बने रहिए YTBHARAT channel पर।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।